जी फ्रेंट्स ठंड बहुत ज्यादा है चिक्स मेरे पास कठे हो गया है साथ में यह देखें खुराक नहीं मिल रही तो कवे भी भाग के आ रहे हैं और गुलेहरियां भी आ रही है तो कवे अपना दाना चुगी लेते हैं बीज में देखें घेरा डालके बैठे हुए वह उ कवे जफटे और इनका इसेगा ले गए और इनके नोप में कोई कवा आखा नी रहा है ठंड बहुत ज्यादा है खुराक नहीं है तो वह गुलेहरियां देखें हैं तीन गुलेहरियां महां फिर रही हैं दो यहां फिर रही हैं तो हम साथ-साथ में जो दाना बचता है यह भी खा लेती हैं गुलैरियां बहुत ज्यादा हैं यहां शॉक देखें आपको मैं दिखाऊंगा इसके साथ बड़ा मिस हैफ हुआ है इसकी जबान पर कोई दाना निकला है मुझे पता नहीं चल सका क्योंकि बदाहर यह बिल्कुल ठीक लग रहा है जब मैंने रात सबका मु खोल के देखा के मैं कहा कोई इनफेक्शन ना हो तो इसकी जबान गल चुकी थी तो मैंने वह कटर से काट दी उसको पीप पड़ गई थी बिल्कुल ही खतम है इसकी जबान नहीं है अब यह बिल्कुल ही बगएर जबान के मुरगा है हमेरा आपको मैं कभी इसका मुग खो आप अब आप अब यह जूरी यह कासनी और वह लाखा मेरा उसकी थोड़ी तबियत खराब हो रही है यह काफी स्ट्रगल करने के बाद कुछ बहतर हो गई है यह कुछ नहीं खाता बस खिलाता ही रहता लोगोंगे यह साब्स मेरा बहुत खुप्सूरत बनता जा रहा है माशाला से काले में पीला बढ़ गया यह भी गरदन पीली कर रहा है कासना देखें आप आँके देखें पिलकुछ सुफएद साप करता जा रहा है जाड़े चार-पांच पांच मां के पठें यह मास्शाला से मुर्गी का शॉक करें इस मुर्गी का शॉक करें चेहरा भी फीला है सुर्ख नी किया इसने कमजोर है बीमारी से सरवाइब किया इसने बहुत क्राख्त चेहरा काली नोक आँखों में इसके काले टिक्के माकोई से ब्लैक पंजे और यह अपना नियाँ वाली मदारी और अम्रोहा की ब्रीड क्रास दर क्रास उनका कोई रिजल्ट है यह नहीं है मेरे बड़े सब्सजावे का और एक बैड न्यूज यह है कि वो सब्सजावा जो दोस्त ले गए थे उनके बास मार हुआ उनको वो वो मर गया है यह पठा बिलकुल उसकी फोटो कापी निकली है इसमें सिर्फ एक कमी है कि इसके पाउं पामोज नहीं है और आल यह फोटो कापी है बहुत हुपसूरत मोडू में इसके जैसे अलेक्जैंडर पैरट होता है पहाडी होता उसकी तरह इस पिली-पिली कलियां रखता है दुम में जावा गर्दम में जावा उदर मुष्का देखें फुल मस्क्यों में है यह सारे उसी सबस जावे के मेरे पठे हैं यहाँ देखें जोड़ा जोड़ा बनके फिर नहीं पानी रखा हुआ है सुबह इनको इनका पेट साफ रखने के लिए पोट चलाने के लिए एक छोटा सा टोटका आपको बता देता हूं आसा नुस्खा है सबस मिर्च लें पांच छे सबस मिर्चें लें ठोम की एक पोथी ले लें लेसन जी से कहते हैं ठोम भी कहते हैं और उसमें थोड़ा सा अध्रक डाल लें इनको ब्लेंडर में अची अच्छा सा इस गाड़ा सा अच्छा सा ना शर्बत सा बन जायागा इसके बाद उसमें आटा भी घोगे गुंद के तो व्हो खिला दें आ अज उससे इनका सबस सोबो खिलाए उसके बाद यह गरम पानी मतलब ताजा फ्रेश पानी मोटर चला के इनको रख दें यह पिते साफ होगा इनका पोट निठारेगा ठंड बहुत ज्यादा है क्योंके ये काली पठी देखें और ये चीना सा बन गया जो ये वही चिक है जो एक ब्लैक मादा के साथ मैंने गरियों में वीडियो अपलोड की थी एक सुफैद नजर आता था और एक ब्लैक नजर आता था ये पठी निकली है वो पठा निकला है और वो ये अभी एक डेड़ मां के थे के वो जो मुर्गी थी वो एक दोस्त ले गया ब्रीड के लिए तब से ये मुर्गा इनको पाल रहा है ये हर वक इसके साथ रहते हैं तो जैसे ही इनको कशन किया जाए तो ये भाग के इसी के साथ ये देखें ये माशाला से अभी साड़े थीन चार मां का पठा च्छोटा है वह पठी देखें हाइट बहुत कर गई है ये उस काले जावे की है और वो जो पठा है वो पीला मुर्गा था मेरा वो डैमेज हो गया पाला अब इस मुर्गे ने है इनको ये देखें ये हर वक ये इनको इस नेपाला है एक पठीन के साथ ये लग गई है ये उसी काले जावे और जो इसके साथ मादा थी उनी की प्योर बलड़ है बहुत अच्छे परमोज है चेहरा देखें इसको आप काले इसमें ठीके और खुप्सूरत बेल वाली लंबी और ये भी मजीद जवान होनी है सब्सक्राइब पांच-छेश-छेश-शाथ मागी पठी है ये काई में से भी ये अपना चीचड मीचड हो तो वह भी साफ कर लेते हैं कमेंट कीजेगा फ्रेंट्स थैंक्यू